Hello and welcome to civil engineering quick solution. तो आज हम बात करेंगे एक ड्राइंग के बारे में, जो कि एक आरओबी की ड्राइंग है, जिसको हम बोलते हैं रेलवे ओवरब्रिज। यानी कि यहाँ पे नीचे से जो हमारे रेलवे के ट्रैक जा रहे हैं और उनके ऊपर एक ब्रिज बनेगा, उसकी ड्राइंग मैं आपको डिस्कस करूँगा। इस ब्रिज को बना रहे हैं P W D B and R government of Haryana, जिसमें मेरी रिसेंटली सिलेक्टेड सिलेक्शन हुई है एज ए जेई। तो उसके बारे में मैं आपको एक वीडियो में पूरी जर्नी आपको बताऊंगा कि कैसे मैंने उसकी प्रिपरेशन की और कैसे मेरा एग्ज़ाम क्लियर हुआ और उसके बाद फाइनली सिलेक्शन हुई। तो वो भी मैं आने वाले कुछ टाइम में एक वीडियो में आपको पूरा अपनी जर्नी बताऊंगा। तो आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे इस ड्राइंग को। तो जैसे कि मैंने आपको बताया, ये एक ब्रिज की ड्राइंग है। तो इसमें कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें मैं आपको बताऊंगा। जैसे कि यहाँ पे जो फाउंडेशन यूज़ की हुई है वो की है पाइल फाउंडेशन। तो पाइल फाउंडेशन में यहाँ पे जो पाइल्स को चौदह मीटर डेप्थ तक नीचे तक लेके जाया गया है और चौदह मीटर डेप्थ पे इनको रेस्ट किया गया है ग्राउंड के ऊपर। तो यहाँ पे जो आप देख रहे हो ये सब पाइल्स हैं, ये भी पाइल्स हैं, ग्रुप ऑफ पाइल आप इनको बोल सकते हो। तो यहाँ पे हमारे पास जैसे ये हमारे पास एक रेलवे का ट्रैक ये है और एक रेलवे का ट्रैक ये है। आप ये देख रहे हैं दो ट्रैक हैं हमारे पास। इनके दोनों साइड पाइल फाउंडेशन यूज़ करके पियर्स बना के उनके ऊपर पियर कैप डाल के फिर हम जो कैरिज वे बनाएंगे। तो इनके मैं थोड़ी जूमिंग करके आपको दिखा देता हूँ कि कैसे हम इनको यूज़ करेंगे। तो सबसे पहले आप देखोगे यहाँ पे इस वाले की बात हम करते हैं। तो ये जो ग्रुप ऑफ पाइल है इसमें ग्यारह पाइल्स हैं टोटल, यानी कि ग्यारह पाइल्स को हम उनको पहले बोरिंग करेंगे, उसके बाद उनकी कास्टिंग करेंगे। कास्टिंग करने के बाद ये यहाँ पे नंबर्स लिखे हुए हैं वन टू थ्री ऐसे करके ग्यारह है टोटल, ग्यारह पाइल्स। ऐसे ही हमारी दूसरी तरफ होंगी, वहाँ पे हमारे पास नौ नौ पाइल्स होंगी। जैसे कि आप इस तरफ देख रहे हो ये नौ पाइल्स हैं, दूसरी तरफ भी ऐसे ही होगा दोनों तरफ। तो इन ग्यारह पाइल को पहले कास्ट करने के बाद हम हमारे पास दो पियर आएंगे। जैसे आप ये ड्राइंग में देख रहे हो, एक सिक्स्थ पे और एक फोर्थ पे, यानी कि जो ग्राउंड से ऊपर, ज़मीन से ऊपर जो आपको दिखेंगे वो सिर्फ ये दो पियर दिखेंगे। जो आपके ग्यारह ये पाइल होंगे वो ज़मीन के नीचे रह जाएंगे, वो हमारा लोड ट्रांसफ़र करेंगे ग्राउंड पे। तो ये जो पियर होंगे इनके ऊपर पियर कैप आएगी, फिर उसके ऊपर कैरिज वे बनेगा। दोनों तरफ ऐसे ही होगा, इस तरफ भी ऐसे ही होगा सेम। ग्यारह पाइल होंगे, ग्यारह पाइल को कास्ट करेंगे। जैसे आप देख रहे हो सिक्स्थ पाइल पे और ये फोर्थ पाइल पे यहाँ पे पियर आएंगे हमारे। पियर आने के बाद हम पियर कैप डलेगी, सेम जो प्रोसेस है वही फॉलो होगा। तो ऐसे करके हम इस स्ट्रक्चर को पूरे को कंप्लीट करेंगे। तो उसके बाद मैं आपको कुछ साइड वाले भी दिखा देता हूँ थोड़ा इनके बारे में, जो दोनों साइड हमारे दूसरे स्ट्रक्चर बनेंगे। जैसे आप देख रहे हो इस तरफ ये, ये जो नौ पाइल ग्रुप ऑफ पाइल यहाँ पे कितने हैं, नौ। तो यहाँ पे क्या होगा, नौ पाइल को हम कास्ट करने के बाद सेंटर में आप देख रहे हो एक बड़ा सर्कल है, तो यहाँ पे सिर्फ सिंगल पियर आएगा, यानी कि ग्राउंड लेवल से ऊपर सिर्फ आपको ये सिंगल पियर दिखेगा, इसके ऊपर पियर कैप डलेगी, फिर हम इसको इसके साथ कनेक्ट करेंगे, कैरिज वे बनेगा इसके ऊपर। तो ये सारा इसके अंदर प्रोसेस फॉलो होगा। ऐसे ही दूसरी तरफ भी इसमें सेम ही रहेगा, इस तरफ भी बिल्कुल सेम ही ऐसे ही चलेगा। यहाँ नौ पाइल है, यहाँ ग्यारह पाइल थे, ऐसे ही चलेगा। यहाँ पे इनके नाम है जैसे कि A one, R P one, दूसरी तरफ आर पी टू और ए टू। तो बाकी जो यहाँ पे आप देख रहे हो डिटेल कुछ लिखी हुई है, ये यहाँ पे इनका जो डिस्टेंस है वो लिखा हुआ है। जैसे यहाँ पे जो, जो डिस्टेंस होगा दोनों, जो हमारे दोनों पियर्स आएंगे उनके बीच का जो डिस्टेंस होगा वो लिखा हुआ है। और कुछ सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस लिखे हुए हैं पाइल्स के बीच में, जो हमारी, अ, दो ट्रैक के बीच में। ऐसे ही हमने यहाँ से इस पूरे डिज़ाइन को हमने ग्राउंड पे लेके जाना है, यानी कि शीट को आप इसको हम ग्राउंड पे लगाएंगे। सबसे पहले हम इसके अंदर क्या करेंगे, लेआउट। लेआउट के ऊपर आने वाले टाइम में मैं एक वीडियो लेके आऊँगा कि हम पाइल जैसे ग्यारह पाइल है इनका लेआउट कैसे करेंगे। लेआउट का मतलब होता है कि ग्राउंड पे जो शीट में हमारे पास ग्यारह पाइल हमें दिख रहे हैं ये वाले, तो इन ग्यारह पाइल को हमें ग्राउंड पे लेके जाना है। पहले तो उन पॉ-, पॉइंट्स को फाइंड करना पड़ेगा। उनको हम कैसे फाइंड करेंगे, इस रेलवे ट्रैक की सेंटर लाइन से। सेंटर लाइन से हम इन प-, पाइल्स को फाइंड करेंगे। वो मैं आपको आने वाली वीडियो में बताऊंगा कि कैसे हम इनको फाइंड करेंगे। तो इस, इस ड्राइंग में ऊपर में सिर्फ यही था। नीचे क्या है, नीचे जो ये वाले पाइल्स हैं ना ग्यारह पाइल्स, इनकी डिटेल में थोड़ी ड्राइंग दी हुई है, वो मैं आपको दिखा देता हूँ जिससे कि आपको क्लियर हो जाएगा। तो ये थोड़ा हम नीचे इसको जूम आउट कर लेते हैं। तो ये जो आप ड्राइंग देख रहे हो ये वाली, ये हमारे पास ग्यारह पाइल टोटल हमें गिवन है। इसको मैं थोड़ा सा और जूम आउट कर देता हूँ ताकि आपको अच्छे से दिख जाए ये चीज़ें। तो ये यहाँ पे देख रहे हो आप वन टू थ्री ऐसे करके टोटल ये ग्यारह पाइल है। इन ग्यारह पाइल के यहाँ पे डायमेंशन दी हुई है। यहाँ पे जैसे कि मैंने आपको बताया था चौदह मीटर हम नीचे ये पाइल लेके जाएंगे, चौदह मीटर बोरिंग करेंगे, फिर इनकी पाइलिंग, पाइल यहाँ पे जो स्टील है वो डालेंगे पाइल्स का, उसके बाद इनकी कास्टिंग करेंगे कंक्रीट की। ऐसे करके हम इनको पूरा अच्छे से इनको कंप्लीट करने के बाद फिर हमारे पास दो पियर आएंगे, जैसे मैंने आपको पहले ही बता दिया, एक पियर ये है और एक पियर ये है, जो कि यानी कि जो ये पाइल्स हैं आपकी ग्यारह, ये तो रहेंगे ग्राउंड से नीचे। ग्राउंड के ऊपर आपके पास ही सिर्फ आपको दो पियर दिखेंगे, इनके ऊपर पियर कैप आएगी, फिर आपका कैरिज वे बनेगा। तो ये यानी कि जो पियर्स हैं ये लोड ट्रांसफ़र करेंगे पाइल्स के ऊपर, और पाइल जो ग्रुप ऑफ एक्शन, जैसे कि आपने पढ़ा होगा पाइल्स का, वो ग्रुप ऑफ एक्शन के थ्रू ये जो पाइल्स हैं ये पूरे ग्राउंड के ऊपर लोड को ट्रांसफ़र करेंगी। तो ऐसे करके ये पूरा जो मैकेनिज्म काम करेगा। उसके बाद इस ड्राइंग के अंदर कुछ और चीज़ें हैं जो देखने के लिए, जो इम्पोर्टेंट है देखने के लिए, जैसे कि यहाँ पे जो आप देखोगे ये कुछ यहाँ पे डायरेक्शन के कुछ कोऑर्डिनेट्स दिए हुए हैं पॉइंट के, ये सभी पाइल्स के कोऑर्डिनेट यहाँ पे दिए हुए हैं। जब हम लेआउट करते हैं तब हम इनको यूज़ करते हैं टोटल स्टेशन में, या फिर आप थियोडोलाइट में इनको यूज़ कर सकते हो। उस वो भी मैं आपको अगली वीडियो में बताऊंगा कि कैसे आप लोकेट करोगे इन पाइल्स को ग्राउंड के ऊपर। उसके बाद ड्राइंग में क्या है जो आप देख रहे हो, ये यहाँ पे राइट साइड जो नीचे नोट्स डाले हुए हैं, यानी कि ये ड्राइंग की एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है। नोट्स में आपको सारा कुछ गिवन होता है कि इस ड्राइंग में क्या-क्या कहाँ-कहाँ पे यूज़ कर रहे हैं हम। तो जैसे कि इसमें आप देखोगे, मैं एक दो पॉइंट आपको पढ़ के बता देता हूँ। जैसे कि all dimension are in millimetre and levels are in metre unless otherwise mention, यानी कि जो इस ड्राइंग के अंदर जो हमने सारी डायमेंशन यूज़ की हैं वो एम एम में यूज़ की हैं और जो लेवल्स हैं वो मीटर में हैं। अगर कोई हमने कोई और डायमेंशन यहाँ पे यूज़ की है तो वो वहाँ पे मेंशन होगी। और ऐसे ही नेक्स्ट पॉइंट है, जैसे हमने यहाँ पे एम थर्टी फाइव जो कंक्रीट का ग्रेड है वो यूज़ किया है, पाइल में, पियर में, सभी जगह हम एम थर्टी फाइव हम यूज़ करेंगे। ऐसे करके यहाँ पे पूरी जो हमारे पास लिस्ट होती है नोट्स की, जिसके अंदर जो पूरा जो, जो हमारी ड्राइंग है, जो हमारा प्रोजेक्ट है, उसकी डिटेल इसके अंदर गिवन होती है। तो ये आप पढ़ सकते हो, ये आप देख सकते हो। उसके बाद आप नीचे देखोगे तो राइट साइड से शुरू करते हैं। जैसे कि आपको पता है ये एक प्लान है। प्लान यानी कि हम बोलते हैं टॉप व्यू को, यानी कि जब आप किसी ड्राइंग को ऊपर से देखोगे, उसका टॉप व्यू देखोगे तो आपको ऐसा दिखेगा, ऐसा ये ऊपर वाला। यहाँ पे दो ट्रैक जाएंगे और इस तरफ आपके जो पाइल्स आएंगे वो ऐसा टॉप व्यू होगा। इसी को हम बोलते हैं प्लान। ये भी आपको याद रखना है। नीचे अब इस साइड आ जाते हैं। जैसे कि आप देखोगे यहाँ पे Haryana P W D B and R जो ये लिखा हुआ है यहाँ पे, जैसे मैंने आपको बताया था। तो उसके बाद क्या होगा, इस तरफ थोड़ी और जो कंपनी बना रही है सिंगला कंस्ट्रक्शन लिमिटेड, उसके बारे में थोड़ी डिटेल दी हुई है। उसके बाद डिपार्टमेंट के बारे में और चीज़ें, अथॉरिटी के बारे में बताया हुआ है थोड़ा। तो ऐसे करके यहाँ पे पूरी डिटेल इस ड्राइंग के अंदर दी हुई है। उसके बाद आने वाली वीडियो में मैं आपको इस पाइल के बारे में पूरी डिटेल में एक नेक्स्ट ड्राइंग और है हमारे पास, उसमें जो हमने पाइल के बारे में अच्छे से बताया है, यानी कि कहाँ कितने एम एम का उसमें हम स्टील यूज़ करेंगे, लॉन्गिट्यूडनल बार कितने एम एम के, ट्रांसवर्स रिंग, सब जो मैं आपको बताऊंगा आने वाली एक और वीडियो में। तो इससे रिलेटेड मैं कई वीडियो अब लेके आऊँगा, वो सब वीडियो भी आप ज़रूर देखें। तो I hope इसमें आपको सब समझ आया होगा। Thanks for watching.